यहां पर आपका है धान का जीनोम यह हेडिंग है कि लिए है जीनोम आप राइस इसको बोल सकते हैं जीनोम आप राइस यह चीज होता क्या ध्यान दीजेगा जैसे धान में जो क्रोमोसोम्स होता है धान में जो टूयन होता है यानि की क्रोमोसोम्स होता है नमबर आप टूयन जो गुड़ सूत्र की संख्या होती है, वो होती बारा धान में गुड़ सूत्र की संख्या कितनी होती है? बारा होती है, लेकिन इस बारा गुड़ सूत्र पर 32,000 से 50,000 तक जीन्स होते हैं 32,000 से 50,000 तक जीन्स होते हैं, देखे धान में गुड़ सूत्र की संख्या होती 12 और इस 12 गुड़ सूत्र पर 32,000 से 50,000 तक जीन्स होते हैं क्लेर हैं और एक चीज और है यहां जो जीनोम है यह जीनोम क्या है तहीं अलग से नहीं आया है जीनोम कहते हैं और इनहीं आःग गुड़ित समुव पर जो कुल डिन्ने होते है। कुल DNA को ही क्या कहते हैं जीनोम कहते हैं कुल DNA को ही जीनोम कहते हैं समझ पाइक न और जो DNA के छोटे छोटे खंडों को क्या कहता है क्या कहा जाता है जीन्स कहा जाता है तो फैनली वही चीज है जीन्स है जीनोम इसके लिए परिशान नहीं है धान में 12 गुड़ सोतर होते हैं, जिन में 32,000 से 50,000 तर जीन्स होते हैं, और अगर बाद किया जाए धान के जीनों, तो धान के जीनों में 420 MP, MBP होता है, 420 MP, MBP होता है, तो यहाँ पर 420 MP, MBP, मेगाबेस पेर होते हैं, मतलब जीनों जो होते हैं, इसके जीनों में 420 मेगाबेस पेर होते हैं, और दूसरा नमबर, इसकी जो सिक्वेंसिंग होती है, सिक्वेंसिंग करने के लिए, यहाँ बैक का प्रियों किया जाता है, BAC, और इसका मतलब होता है, कि Bacterial Artificial Chromosomes, इसका मतलब क्या होता है, Bacterial Artificial Chromosomes होता है, अब यह जीज़ क्या होता है, तो देखो, जीनों में 420 मेगाबेस पेर हैं, और इनकी जो सिक्वेंसिंग की जाती है, मतलब 420 का सिक्वेंस कैसे होगा, सिक्वेंसिंग एक्वेंसिंग यह इंग्लिस का सब्द है न, सिक्वेंसिंग यानि कि इनको जो आर्डर में रखा जाता है, वो किया जाता है, और जब यह चीज किया जाता है, और जब यह चीज किया जाता है, तो यह राइस का अगर बात करें, मतलब राइस के सिक्वेंसिंग के, तो इंटरनेशनल राइस जीनों का जो सिक्वेंसिंग यहाँ पर इसके लिए, मतलब राइस के लिए प्रयोग किया गया था, IRGSP जब राइस के लिए क्या प्रयूट किया गया था IRGSP का यूच किया गया था अब IRGSP का मलब क्या हुआ बताइए International Rice International Rice Genome Sequencing Project मलब अगर राइस का मलब Sequencing किसके अंतरगत किया जाता है तो International Rice Genome Sequencing Project के अंतरगत मलब इसके इस प्रोजेक्ट में कई सारे देशों ने धान के जीनों पर काम किया क्लियर है अभी बस मलब अप में अगर आपकी स्लेबस की बात करें एक 12th Standard की सबसे इतनी चीज़े दी गई और उसमें सीधा सीधा ऐसे हैं कि धान में गुड़सोत्र 12 होते हैं तो देखे आपको इसमें सिंपल सा पहला पॉइंट गही है कि धान में गुड़सोत्र की संख्या कितने होते हैं 12 होती है जिन में 32,000 से 50,000 तक जीन्स होते हैं और धान के जीनोम में 420 मेगावेस होता है और जो धान की सिक्वेंसिंग की जाती है हां यहां जी का जीनोम होगा ठीक है जो इसकी मलब सिक्वेंसिंग किया जाता है तो सिक्वेंसिंग के लिए किसका प्रयूग किया जाता है लेकिन धान के जीनोम के लिए कौन सा प्रोजेक्ट लाया गया है कौन से प्रोजेक्ट पर कई सारे देशों ने काम किया था तो वो है Indian Rice Genome Sequencing Project इस पर इसी तरह होता है मानो का जिनोम एक चीज समझो लगे हाथ पहले मानो का जिनोम बिश्मस ते के लिए जैसे आपने धान के जिनोम में समझा वैसे मानो का जिनोम क्या होता है तो देखो मानो जिनोम जो होता है यह क्या है अगर हम पूछे मानो जिनोम क्या है तो आप simply यह कह सकते हो कि मानो जिनोम का मतलब मानो की गुड़ सोत्र के गुड़ित समूपर जो कुल DNA है उनहीं को क्या कहा जा रहा है मानो जिनोम कहा जा रहा है तो मानो जिनोम क्या है किस से बना है तो जो मानो जीनोम में दो प्रकार की प्रोटीन पार्टिसिपेट करती है कौन कौन सी एक तो कूट लेखन डियनने जीन और एक होता है गयर कूट लेखन डियनने जीन अब यहां कूट लेखन थोड़ी यह चीज़े आभी आगे इसके लिए रहो जाएंगी तो अब इतना जानो मानो में दो तरह के डियनने होते हैं या दो तरह की प्रोटीन कूट लेखन डियनने और गयर कूट लेखन डियनने अच्छा मानो में गुड़सोद्र कितना होता है 46 होता है 46 यानि कि 23 जोड़ा होता है ठीक लेकिन मानो जीनोम दो भाग में डिवाइट रहता है कुछ जीनोम केंद्रक में रहता है जिसको कहते हैं केंद्र के चुंगे डिनने दो जहें रहता ना एक तो केंद्रक में रहता है तो केंद्रक वाले डिनने को केंद्र के डिनने और एक Mitochondria में रहता है, तो Mitochondria वाले DNA को Mitochondrial DNA, तो से Manogenome भी कहां रहता है, दो भाग से मिलकर बना होता है, एक तो केंद्र के DNA और Mitochondrial DNA, और ये जब दोनों मिल जाते हैं, तो कहिना कि ये Genome का रूप लेकर अनुंसिक सूचनाओं को इसमें, अनुंसिक सूचनाओं को नहित करते हैं, और Jeans के माध्यम से इसको पीड़े तर पीड़े क्या करते हैं, संचारित करते हैं, तो हम क्या बोल सकते हैं, मानो जीनों दो तरह का होता है, एक तो केंद्र के जीनों और एक Mitochondrial Genome, क्लियर है एक केंद्र के जीनोम और एक क्या होता है माइटोकॉंट्रियल जीनोम अभी क्लियर है देखे यहां पर आपने लिखा धान में धान के जीनोम में कुल 420 ऐसे लिख दीजेगा क्या क्या हरित लवक में भी पाया जाता है क्लिए है तो देखो धान में अपने लिखा धान की जिनों में लिख लीजेगा धान की जिनों में 420 मेंगबेस पेर होते हैं जब कि धानमें 12 और जीन के उपर कितने होते हैं 32,000 से 50,000 तब जीन्स होते हैं किलेर अब दूसरा पॉइंट लिख लेना दूसरा लिख लेना धान के जीनोम की सिक्वेंसिंग नहीं ऐसे पॉइंट करके लिख लेना धान के जीनोम की सिक्वेंसिंग करने के लिए धान के जिनों की सिक्वेंसिंग करने के लिए bacterial artificial kromosomes का प्रयोग किया जाता है bacterial artificial kromosomes का करने के लिए धान के जिनों का sequencing करने के लिए bacterial artificial kromosomes बैक्टिरियल, आर्टिबीसियल, क्रोमोसॉम्स का प्रियोग किया गया अब देखो धान के जीनों का सिक्वेंसिंग का मलब जैसे धान के जीनों में 420 मेगाबेस पेर हैं इनका एक स्क्वेंस कैसे होगा तो इसके लिए किसका प्रियूख किया गया है बैक्का आर्टिबीसियल, क्रोमोसॉम्स का प्रियूख किया लेकिन एक चीज़ और है काम किया और कई सारे देसों ने भी धान के जीनों पर काम किया और उस प्रोजेट का नाम क्या था IRGSP, clear हैं, तो लिखनो, IRGSP के अंतरगत, हाँ, IRGSP के अंतरगत कई सारे देशों ने भाग लिया, उसे में लिखे गए ना, point करके, IRGSP के अंतरगत कई सारे देशों ने भाग लिया, मतलब धान के जीनोम पर काम करने के लिए, इस पर participate किया, अब यहीं पर कहीं लिख लिजेगा, नीचे लिख लिख लिजेगा इसका full form क्या होता है, international Rice Genome Sequencing Project क्लियर है यह चीज अब अग्ला लिख ले है मानो जी नूम हाँ मानो जी नूम और इसमें लिखेगा मानो जीनोम गुड सूत्रिय डियन्ने और माईटो कॉंड्रियल डियन्ने मानो जीनोम गुड सूत्रिय डियन्ने और माईटो कॉंड्रियल डियन्ने क्लियर है से मिलकर मानो जीनोम गुड सूत्रिय डियन्ने और माईटो कॉंड्रियल डियन्ने से मिलकर बना होता है मानो जी नो गुड़ सूत्री डियनने और माइटो कॉंड्रियल डियनने से मिलकर बना होता है जिसमें मानो की संपूर्ण सूचनाएं नहीं त्रहती है जिसमें मानो की संपूर्ण सूचनाएं नहीं त्रहती है मानो जीनोम किस से बना होता है मानो जीनो गुड़सूत्री डियनने का मलते केंदर के डियनने और माईटो कॉंड्रियल डियनने से बना होता है और मानो की सारी की सारी सूचनाएं इन दो प्रकार के डियनने में नहीत रहती मलब वहां प्रजैंस रहती है स्थिर रहती है और दूसरा नंबर एक चीज़ हो इन ही दो को यह हमने सीधा लिख दिया मानो जीनोम बराबर बुड़सोत्री डिन्ने प्लस माइटोकॉंड्रियल डिन्ने और इसे में सारी सोचनाएं नहीत हैं इस बेस पर मानो जीनोम की कितने घटक होते हैं दो घटक होते एक केंडर के जीनोम और माइटोकॉंड्रियल जीनोम तो आगे लिख लिख लिजिएगा मानो जीनोम की मुख्यतया दो घटक होते हैं मानो जीनोम के मुख्यतया दो घटक होते हैं चुकि ये दो प्रकार के पदार्थ से बने होते हैं मानो जीनोम के मुख्यतया दो घटक होते हैं पहला लिख लिजिएगा केंदर के जीनोम पहला केंदर के जीनोम और दूसरा लिख लिजिएगा माइटोकॉंड्रिया जीनोम केंदर के जीनोम और दूसरा माइटोकॉंड्रियल माइटोकॉंड्रियल जीनोम दो तरह का जीनोम है मतलब यह दो घटकों से बना होता है अर्थात यह दो तरह का होता है आप यह बोल सकते हो कि लिए अब प्रसना आता है दोनों में में डिफरेंस क्या होता है है ना तो ये जो केंदर के जीनोम होता है ये होता है 24 रेखे DNA अड़ो में इसको बाटा गया है इसको किस में बाटा गया है 24 रेखे DNA अड़ो में इसको डिवाइड किया गया है 24 रेखे DNA अड में डिवाइड किया गया है किलियर है और इन में से ध्यान देना 24 रेखे DNA अड में तो डिवाइड किया गया है और इन में से 22 जोड़े आटो सॉम्स होते हैं ध्यान देना जिसमें 22 जोड़े बड़ सोत्र जो है आटो सॉम्स होते हैं क्लियर है और 23, 24 है तो 22 जोड़े क्या होगे आटोसोंस होगे और 23 नमबर पर X और 24 नमबर पर Y इन्हीं XY को मिला कर क्या कहते हैं अब देखो यहां पर ध्यान देना यह XY भी हो सकता है और 23 नमबर पर X भी हो सकता है क्लियर है एक्चलि इस बेस पर इसको 24 खा गया तो 22 रेखे डिन ने अड़ में इसको बाटा गया है और जिन में से 22 जोड़े आटोसोंस होते हैं और जो जो दो होते वही दो गुड़सोत्र लिंग गुड़सोत्र को निरधारित करते हैं क्लिय होती है पच्पन मेगवेस्पेर होती है और जो सबसे बड़े अड़ की लंबाई होती जैसा ऐसे पोछ ले जाए केंद्र के जीनोम में सबसे चोटे जीनोम वाले अड़ की लंबाई कितनी होगी तो पच्पन होगी और सबसे बड़े वाले की लंबाई कितनी होगी वह 250 हो कभे के लिंग को निर्धारित करने का कम करते है और बात क्या ये सारे हो गडशőत रेक्तर रहे से अब इन्हconf यह केंद्र के जीनौम् में या केंद्र के डीनने में जो भी गडशूत हैं तो केंद्र के जीनौम में अगर बात करें सबसे चोटे सors eggs कि यह सबसे छोटे DNA अड़ की लंबाई कितनी होती है तो होती 55 होती सबसे चोटे और सबसे बड़े की लंबाई कितनी होती है 250 होती है तो हम यह बोल सकते हैं कि ओबराल पूरे जीनों में DNA लगवक कितनी होते हैं 300 मेगावेस पेर होती है किनम CU I'm open itself, moral , पूरे जीनौम में , DNA में कुल लगभव , पूरे जीनौम को मतलब केंदर के जीनौम की बात करने पूरे केंदर के जीनौम के डी ने में कितने मेगा बेस पेर होते हैं ? तो और यह होते हैं 300 मेगा बेस पेर होते ॥ देखो इस से नहीं related॥ ध्यान सर्थ यह तो मैने समझाने के लिए बताए कि आप भोलो यह सबसे चोटे अड़ की लंबाई है ना कि हम नद्बर बोले है और यह क्या है सबसे बड़े अड़ की लंबाई है लेकिन अभी आप ठोड़ा से समझने के लिए overall overall के अंद्र के जीनोम में Qul कितने होतें Meg obese pair , Qul होते 300ses add करने का प्रियास मत करना, वह समझने के लि啊 Dquality rate करवाने थे Megiko base pair यह चीज़ होता है Qliar है तो यह चीज है अब क्या होता है Mitochondrial DNA में जो होते हैं वो ब्रित्ताकार DNA होता है यह जो Mitochondrial DNA होता है यह actually होता है एक circular DNA होता है क्लियर है जैसे वो धागे अभी केंद्र के में क्या होता है DNA अडू कहीं गोड़सोत्रा अभी सब धागे के फॉर्म में circular नहीं वो एक आप कह सकते हैं जिग जेग लाइन है लेकिन Mitochondrial DNA होते हैं वो कैसे होते हैं circular होते हैं व्रित्तकार अकार के होते हैं और इनकी प्रतलिपियां होती है जो इनकी फोटो कॉपी होती वो कहाँ पर बनेंगे Mitochondria में ही होती हैं और इनमें जो है कितने base pair होते हैं तो 16,579 मेगा बेस पेर नहीं 16,581 बेस पेर होते हैं अभी देखों मेगा ध्यान देना मेगा मंदलब होता है 10 की पावर 6 होता है जैसे किलो का मंदलब होता है 10 की पावर 3 वैसे मेगा का मंदलब होता है 10 की पावर 6 तो इसमें होते हैं 16,581 बेस पेर यह यहन्दा है यह न? चुंगे, मेगा पेर में आये गा हाँ नहीं बहई 10 की परॉट 6 में लापा होगी? यह तो डेस्मल में cला जाए गा? किलियर हैं? इसमें 16,500 डिनने अडव में विभाजित किया गया है केंदर के जिनॉम को 24 डिनने अडव में विभाजित किया गया है, 24 रेखे DNA अड़ में विभाजित किया गया है, जिसमें से 22 जोड़े आटो सौम्स गुड़ सो उत्र गह लाते हैं। जिसमें से 22 जोड़े आटो सौम्स गुड़ सूत्र कहलाते हैं। प्रेकट में एक्स और वाई अभी एक्स वाई कर दो वो तो बात की बात है, लड़का लड़की क्या हो रहा है। बाकी के दो लिंग गुड़ सौत्र प्रेकट में एक्स और वाई होते हैं। समझ पाएं? मतलब हमने देखो अपनी लेंगुज में लिखाया है। अगर आप चाहो तो किताब से चाप लेना हैं। हमने सीधा सीधा बोला कि केंदर के जीनोम जो है 24 रेखेटियन ने आड़के बना है। क्लियर है। और इनको दो भागों में बांट दिया गया है। 22 जोड़े को कह दिया गया आटो सौम्स गुड़ सोत्र और 23 और बाकी की दो लिंग गुड़ सोत्र एक्स वाई। तो 22, 23 और 24 हो गया। क्लियर है। अब इसमें क्या होता है। देखो इसमें अगर सबसे चोटे अड़की बात किया जाए। कि तो उसकी लंबाई होती है प selves,भय बेसपेर और सबसे बड़की होती है। तो बह इसको ऐसे लिखो habían सबसे चोटे अड़की लंबाई। गुड़ सूत्र के सबसे छोटे अड़ की लंबाई गुड़ सूत्र के सबसे छोटे अड़ की लंबाई अब गुड़ सूत्र मतलब समझे रहे हो किंद्रप में भाई ये जो 24 रेखे हैं रेखा कारसंगचना क्या है गुड़ सूत्र ही तो है अरे भाई डंडोर अच्छा ग गुण सूत्र के सबसे छोटे अड़ की लंबाई 55 मेगा बेस पेर, जब की सबसे बड़े अड़ की लंबाई 250 मेगा बेस पेर होती है। गुण सूत्र के सबसे छोटे अड़ की लंबाई 55 मेगा बेस पेर, जब की सबसे बड़े अड़ की लंबाई 200 मेगा बेस पेर होती है। अब एक अलग से पॉइंट करके लिखना, इसी में है, लिखे। पूरे केंद्र के जीनोम में, DNA में लगभग पूरे केंद्र के जीनोम में, DNA में लगभग 300 मेगा बेस पेर होती है। पूरे केंद्र के जीनोम में आप सीधे लिख सकते हो पूरे जीनोम में, DNA में, मतलब जीनोम के DNA में लगभग 300 मेगा बेस पेर होती है। अब अगला माइटोकॉंड्रियल डेन्ने, इसमें लिखनो वैसे किताब वाला ही छपवा दे रहे। माइटोकॉंड्रियल डेन्ने, इसमें लिखो, अरे सोरी यार माइटोकॉंड्रियल जीनोम, इसमें लिखें, ये एक बृत्ताकार डेन्ने अडू होता है, ये एक बृत्ताकार डेन्ने अडू होता है, या एक बृत्ताकार डेन्ने अडू होता है, जिसमें यह एक बृत्ताकार DNA अड़ू होता है, जिसमें 16579 बेस पेर होते हैं, जिसमें 16579 बेस पेर होते हैं, मेगा बेस पेर नहीं, बेस पेर बीपी होते हैं, क्लियर, और इत्ती ज़ोर समझो, अगर हम पूछ लें, माइटो कोंड्रियल जीनोम की प्रतलिपियां कहा पर रहती हैं? तो माइटोकॉंड्रिया में रहे तो एक पॉइंट आओ अगर चाहो तो लेख सकते हो इसकी प्रतलिपिया माइटोकॉंड्रिया में होती है हाई हजए एची पी हुमन जिनोम प्रोजेक्ट है अना हमानो जिनोम प्रियोजना